प्रश्न 3, योगफल ज्ञात करें। प्रश्न 3 का 1/3 जोड़ 1/3, तो योगफल ज्ञात करना है यानी इसको जोड़ना है, तो भिन्न का जोड़ है तो 3 और 3 का लघुत्तम 3 हो जाएगा, तो हर बराबर है यानी 3 यहाँ भी है 3 यहाँ भी है, तो अंश में जो है उसी को लिख देंगे यानी 1 जोड़ 1। तो ऊपर में जो होता है उसको अंश कहते हैं और नीचे जो होता है हर। तो यहाँ पे 3 देखिए हर दोनों का बराबर है, तो 3 3 का लघुत्तम 3 हो जाएगा और अंश में जो है उसको लिख देंगे, यानी इसका उत्तर हो जाएगा 2/3, 2/3। ख 1/5 जोड़ 2/5, 5 5 का लघुत्तम 5 हो जाएगा, अंश में क्या है 1 और 2 है यानी 1 जोड़ 2 लिख देंगे, तो इसका उत्तर हो जाएगा 2 1 3/5। ग 1/7 जोड़ 2/7, 7 7 का लघुत्तम 7 हो जाएगा, तो अंश में क्या है 1 जोड़ 2 है यानी 3/7 होगा इसका उत्तर। घ 2/5 जोड़ 1/5, तो 5 5 का लघुत्तम 5 हो जाएगा, अंश में जो है उसको लिख देंगे क्योंकि हर बराबर है, दोनों में हर क्या है 5 है, तो अंश क्या है उसी को लिख देंगे 2 जोड़ 1 यानी 2 1 3/5। अड़ा 2/7 जोड़ 3/7, 7 7 का लघुत्तम 7 हो जाएगा, अंश में क्या है 2 है और 3 है, तो 2 जोड़ 3 लिख देंगे यानी 3 2 5/7 इसका उत्तर होगा। च 1/10 जोड़ 2/10, तो 10 10 का लघुत्तम 10 हो जाएगा, अंश में जो है उसको लिख देंगे यानी 3/10।
6, 4/9 जोड़ 3/9, तो 9 9 का लघुत्तम 9 हो जाएगा, यानी 4 जोड़ 3 लिख देंगे तो इसका उत्तर हो जाएगा 7/9। ज 1/8, 1/8 और 4/8 है तो योगफल ज्ञात करना है, तो जोड़ का चिन्ह देंगे तो 1/8 जोड़ 4/8, 8 लघुत्तम ले लेंगे तो अंश में क्या है 1 जोड़ 4 है, यानी 4 1 5/8 इसका उत्तर होगा। झ में 1/4 प्लस 2/4, तो देखिए 1/4 है जोड़ 2/4 है, 1/4 जोड़ 2/4, तो 1/4 यानी 1/4 लिखेंगे जोड़ 2/4 यानी 2/4 लिखेंगे। ठीक है, अब इसको जोड़ देंगे, 4 4 का लघुत्तम 4 हो जाएगा, तो अंश में है 1 जोड़ 2 यानी इसका उत्तर हो जाएगा 3/4, जिसको कि लिख देंगे। देखिए 3/4 को क्या लिख देंगे, 3/4, क्या लिखेंगे 3/4, तो इसका उत्तर हो जाएगा 3/4, यानी 1/4 और 2/4 को जोड़ने पे क्या आ जाएगा 3/4। प्रश्न 4 जोड़ें। प्रश्न 4 क 1/9 जोड़ 2/9 जोड़ 2/9, ये है प्रश्न। तो तीनों का हर में 9 है यानी 9 ही लघुत्तम हो जाएगा, तो तीनों का हर बराबर है तो अंश में जो है उसको लिख देंगे, यानी 1 जोड़ 2 जोड़ 2, कितना आ जाएगा उत्तर 2 2 4 1 5/9, 5/9 इसका उत्तर होगा।
ख 2/11 जोड़ 3/11 जोड़ 4/11, तो 11 11 11 का लघुत्तम हो जाएगा 11, तो अंश में जो है उसको जोड़ लिख देंगे क्योंकि हर बराबर है। तो 2 जोड़ 3 जोड़ 4 यानी 4 3 7 2 9, 9/11 इसका उत्तर होगा। 1/10 जोड़ 2/10 जोड़ 4/10, तो 10 10 10 का लघुत्तम 10 हो जाएगा, तो अंश में जो है उसको लिख देंगे 1 जोड़ 2 जोड़ 4 यानी 4 2 6 1, 7/10। घ 1/7 जोड़ 2/7 जोड़ 3/7, 7 7 7 का लघुत्तम 7 हो जाएगा, तो अंश में जो है उसको जोड़ लिख देंगे 1 जोड़ 2 जोड़ 3 यानी 3 2 5 1 6, 6/7 इसका उत्तर होगा। प्रश्न 5 का क, तो प्रश्न 5 का क में भी देखिए जोड़ना है, कौन कौन है, तो 1/8 कॉमा 2/8 है, तो जोड़ 2/8 लिख लेंगे क्योंकि जोड़ना है, और 4/8 है, फिर जोड़ का चिन्ह देंगे यानी जोड़ना है तो सबको सबके बीच में जोड़ का चिन्ह दे देंगे, कॉमा और हट को हटा करके, ठीक है। तो 8 8 8 का लघुत्तम क्या हो जाएगा 8, तो अंश में जो है उसको लिख देंगे 1 जोड़ 2 जोड़ 4 यानी 4 2 6 1 7, तो इसका उत्तर हो जाएगा 7/8। ख 2/11 जोड़ 3/11 जोड़ 4/11, तो 11 11 11 का लघुत्तम 11 हो जाएगा, तो अंश में जो है उसको लिख देंगे 2 जोड़ 3 जोड़ 4 यानी 4 3 7 2 9, तो इसका उत्तर हो जाएगा 9/11। माफ़ कीजिएगा, ये प्रश्न जो है 4 का ख हम उतार दिए हैं गलती से, ठीक है, तो 5 का ख हम नीचे बना लेते हैं, ठीक है। 5 का ख है 1/11 जोड़, देखिए 1/11 कॉमा 2/11 है तो जोड़ देंगे 2/11 और 3/11, तो फिर जोड़ का चिन्ह 3/11। ये है प्रश्न 5 का ख, ठीक है, वो हम गलती से 4 का ख उतार दिए थे, तो 11 11 11 का लघुत्तम हो जाएगा 11, तो अंश में जो है उसको लिख देंगे 1 जोड़ 2 जोड़ 3 यानी 3 2 5 1 6, 6/11 इसका उत्तर होगा, ठीक है। ग 1/13 कॉमा 2/13 है तो जोड़ 2/13 लिख लेंगे, और 5/13 है तो जोड़ 5/13 लिख लेंगे क्योंकि जोड़ना है। तो 1/13 जोड़ 2/13 जोड़ 5/13, तो 13 13, देखिए 13 13 13 का लघुत्तम 13 हो जाएगा, तो हर सबका बराबर है तो अंश में जो है उसको लिख देंगे 1 जोड़ 2 जोड़ 5, यानी 5 2 7 1, 8/13। इसका उत्तर हो जाएगा 8/13। घ 1/9 और 2/9, तो जोड़ देंगे 2/9 और को हटा करके क्योंकि जोड़ना है। फिर है 2/9 और 4/9, फिर जोड़ का चिन्ह देंगे तो 4/9 लिख लेंगे। तो 9 9 9 का लघुत्तम 9 हो जाएगा, तो अंश में जो है उसको लिख देंगे 1 जोड़ 2 जोड़ 4, यानी 4 2 6 1, 7/9। इसका उत्तर हो जाएगा 7/9। प्रश्न 6, खाली स्थानों में बड़ा का चिन्ह, छोटा का चिन्ह और बराबर का चिन्ह लिखें। तो प्रश्न 6 का, तो 1/3 जोड़ 1/3 खाली स्थान 2/3। तो देखिए 3 और 3 का लघुत्तम 3 हो जाएगा, तो अंश में जो है उसको जोड़ देंगे 1 1 2, यानी यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे क्या आएगा 1 1 2, यानी 2/3 इधर भी हो जाएगा, 2/3 इधर भी, यानी बराबर का चिन्ह देंगे यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि हर में बराबर है तो अंश में जोड़ेंगे तो 1 1 2 हो जाएगा, यानी 2/3। हर का लघुत्तम क्या हो जाएगा, 3 और 3 का लघुत्तम 3 हो जाएगा, और अंश को जोड़ देंगे तो 1 1 2, यानी 2/3 इधर भी आएगा और इधर 2/3 है, तो बराबर का चिन्ह देंगे। ख 4/7 जोड़ 1/7 खाली स्थान 6/7। तो देखिए हर बराबर है तो 7 7 का लघुत्तम 7 हो जाएगा, तो अंश में जो है उसको जोड़ देंगे 4 1 5, यानी 5/7 आएगा इसको जोड़ने पे, और इधर है 6/7, तो कौन बड़ा होगा, ठीक है। देखिए इसको जोड़ने पे क्या आ रहा है 5/7 और इस तरफ है 6/7, ठीक है, यहाँ पे खाली स्थान है, तो इसको जोड़ने पे कितना आया 5/7 आया, 4 1 5 और हर में 7 है तो 7 लघुत्तम होगा, यानी 5/7, और इस तरफ है 6/7, तो हर बराबर है, ठीक है। तो जब हर बराबर हो तो अंश में जो बड़ा होगा वही भिन्न बड़ा होगा। देखिए हर बराबर है तो अंश में कौन बड़ा है, 5 बड़ा है कि 6 बड़ा है? 6 बड़ा होता है 5 से, ये 5 से 6 बड़ा होता है, ठीक है, यानी 6/7 बड़ा होगा, ठीक है। इसका मतलब हुआ कि इस तरफ का चिन्ह देंगे। तो हर जब बराबर हो तो अंश में जो बड़ा होगा वही भिन्न बड़ा होगा। जैसे यहाँ पे हर बराबर है तो 6 बड़ा है 5 से, यानी 6/7 बड़ा होगा 5/7 से, यानी इसका मतलब हुआ कि 4/7 जोड़ 1/7 से बड़ा होगा 6/7। ग 4/11 जोड़ 2/11 खाली स्थान 1/11 जोड़ 6/11। तो देखिए हर बराबर है तो 11 11 का लघुत्तम 11 हो जाएगा, 4 2 6 यानी 6/11 आ जाएगा जोड़ने पे, और इस तरफ 6 1 7/11। तो हर बराबर है तो अंश में कौन बड़ा है, 6 बड़ा है कि 7 बड़ा है? 7 बड़ा है, यानी 7/11 बड़ा होगा, यानी इस तरफ का हम चिन्ह देंगे। तो कौन बड़ा होगा, 1/11 जोड़ 6/11 बड़ा होगा 4/11 जोड़ 2/11 से। घ 4/9 जोड़ 3/9 खाली स्थान 2/9 जोड़ 3/9। हर बराबर है तो अंश में क्या है, 4 जोड़ 3 यानी 4 3 7/9 लिख लेंगे, इसको जोड़ेंगे तो 3 2 5/9 आ जाएगा। तो देखिए हर बराबर है तो अंश में कौन बड़ा है, 7 बड़ा है 5 से, यानी 7/9 बड़ा होगा, ठीक है। तो इसका उत्तर हो जाएगा इस तरफ का चिन्ह देंगे, यानी ये बड़ा होगा इससे। प्रश्न 7 सही या गलत बताएं। तो प्रश्न 7 का 1/6 जोड़ 3/6 2/6 इस तरह से दिया हुआ है। तो देखिए जोड़ करके देखेंगे, हर बराबर है तो 3 1 4/6 हो जाएगा, तो 4/6 और इस तरफ है 2/6, तो ये सब सही है, ठीक है। तो हम लिखेंगे सही, क्योंकि देखिए हर बराबर है तो अंश में जो बड़ा होगा वही भिन्न बड़ा होगा, तो 4 बड़ा होता है 2 से, यानी 4/6 बड़ा होगा 2/6 से, तो ये सही है, तो हम सही लिखेंगे। ख 5/9 जोड़ 2/9 8/9। तो देखिए 5 और 2 7/9 हो जाएगा, इसको जोड़ेंगे तो इस तरह से दिया हुआ है। तो इसका मतलब हुआ कि हर बराबर है तो अंश में जो बड़ा होगा, अंश में देखिए 7 से बड़ा 8 होता है, यानी 8/9 बड़ा होगा 7/9 से, ठीक है। तो ये भी सही है, तो हम सही लिखेंगे। क्या लिखेंगे? सही। ग 1/6 जोड़ 2/6 5/6। तो देखिए 1/6 जोड़ 2/6 कितना हो जाएगा? 2 1 3, यानी 3/6 हो जाएगा। और इस तरफ है 5/6। तो ये तो गलत है, क्योंकि देखिए हर बराबर है तो अंश में जो बड़ा होता है वही बड़ा होता है, यानी 5 बड़ा है 3 से, तो 5/6 बड़ा होगा 3/6 से, तो इसलिए इसको हम गलत लिखेंगे, यानी ये गलत है, ठीक है। कौन बड़ा होगा? 5/6 बड़ा होगा। प्रश्न 8, एक आदमी ने अपनी संपत्ति का 3/5 भाग बेटे को तथा 1/5 भाग बेटी को दिया। उसने बेटे तथा बेटी को मिलाकर संपत्ति का कुल कितना भाग दिया? तो प्रश्न 7, ये प्रश्न 8, तो कह रहा है कि एक आदमी ने अपनी संपत्ति का 3/5 भाग किसको दिया है? बेटे को, और 1/5 भाग दिया है बेटी को। तो उसने बेटे तथा बेटी को मिलाकर संपत्ति का कुल कितना भाग दिया? तो दोनों को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा? देखिए 5 5 का लघुत्तम 5 हो जाएगा, अंश में जो है उसको लिख देंगे, यानी 3 जोड़ 1, यानी कितना आ जाएगा? 4/5। तो लिखेंगे, तो कह रहा है कि उसने बेटे तथा बेटी को मिलाकर संपत्ति का कुल कितना भाग दिया है? तो लिखेंगे आदमी ने कुल संपत्ति दिया 4/5 भाग। कितना भाग दिया है? 4/5 भाग। तो ये हो जाएगा इसका उत्तर। प्रश्न 9, रिसु ने किसी आकृति के 7/13 भाग में रंग भरा तथा मिकू ने आकृति के 4/13 भाग में रंग भरा, दोनों ने मिलकर कुल कितना भाग रंग भरा? तो रिसु कितना भाग रंग भरा है? 7/13, मिकू 4/13। तो देखिए दोनों को जोड़ देंगे तो 13 13 का लघुत्तम 13, अंश में जो है उसको लिख देंगे, यानी 7 4 11/13। तो लिखेंगे दोनों ने 11/13 11/13 भाग रंग भरा। ठीक है, दोनों ने 11/13 भाग रंग भरा। तो इस तरह प्रश्न 9 तक हल कर लेंगे।